लीजिए सुनिए राहुल सांकृत्यायन के लिखे कहानी संग्रह, वोल्गा से गंगा की छठवीं कहानी, अंगिरा, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। स्थान गंधार, तक्षशिला, जाति Hindi आर्य, काल अठारह सौ ईसा पूर्व। बेकार है ये कारपास वस्त्र, न इससे जाड़ा रुकता है न वर्षा से बचाव। अपने भीगे कंचुक को हटा कंबल ओढ़ते हुए तरुण ने कहा, किंतु गर्मी की ऋतु में ये अच्छा होता है। दूसरे तरुण ने भी कंचुक को किवाड़ पर पसारते हुए कहा, शाम होने में अभी काफ़ी देर थी, किंतु आवसथ यानी पाठशाला में आग के किनारे अभी से लोग डटे हुए थे। दोनों तरुण धुएँ में बैठने की जगह गवाक्ष के पास हवा के ख्याल से कंबल ओढ़कर बैठ गए। पहला तरुण, हम अभी एक योजन जा सकते थे और कल सवेरे ही गंधार नगर में पहुँच जाते, किंतु इस पानी और हवा को क्या किया जाए? दूसरा, जाड़ों की ये बदली और बुरी लगती है, किंतु जब नहीं होती तो हमारे किसान इंद्र को पानी बरसाने के लिए प्रार्थना पर प्रार्थना करते हैं और पशुपाल अधिक क्रंदन करते हैं। पहला, सो तो है मित्र, सिर्फ़ पांथी ही है जो इसे नहीं पसंद करते, और कोई सदा पांथ भी तो नहीं रहता। फिर गर्दन के पीछे घाव के बड़े दाग को देखकर कहा, तेरा नाम मित्र? पालमाद्र। और तेरा? वरुण सौवीर। तो तू पूर्व से आता है? हाँ, मद्रों में से। और तू दक्षिण से? बतला मित्र, दक्षिण में सुनते हैं असुर अब भी आर्यों से लड़ रहे हैं। सिर्फ़ समुद्र तट पर उनका एक नगर बच रहा था। जानता है ना मित्र, हमारे मघवा इंद्र ने किस तरह असुरों के सौ नगर दुर्गों को तोड़ा था? सुना है, असुरों के नगर दुर्ग लौह यानी तांबे के थे। असुरों के पास लौह ज़्यादा है, किंतु नगर दुर्ग बनाने भर के लिए नहीं। मैं नहीं समझता ये कथा कैसे फैली। असुरों के मकान ईंटों, आग में पकाई चौकोर किंतु लंबी अधिक के होते हैं। उनके नगरों को जिस दीवार से घेरा गया रहता है, वो भी ईंट की होती है। ये ईंटें लौह यानी लाल वर्ण की होती हैं, किंतु लौह यानी ताम्र धातु और ईंटों में इतना अंतर है कि उसे लौह नहीं कहा जा सकता। लेकिन हम तो वरुण असुरों के लौह दुर्ग को ही सुनते आते हैं। शायद हमारे इंद्र को इन दुर्गों के तोड़ने में जितनी शक्ति लगानी पड़ी, उसी के कारण ये नाम पड़ा हो। और शंबर के पराक्रम की भी तो बड़ी बड़ी कथाएँ सुनी जाती हैं। उसका समुद्र में घर था, उसका रथ आकाश में चलता था।
रथ की बात बिल्कुल गलत है। असुर यदि किसी युद्ध विद्या में सबसे निर्बल है तो अश्वारोहण में। आज भी उत्सव के समय असुर अश्वरथ की जगह वृषभ रथ जोड़ते हैं। मैं तो समझता हूँ पाल, हमारे ये अश्व ही थे जिनके कारण हम विजयी हुए, नहीं तो असुरपुरों को जीत न सकते थे। शंबर को मरे दो सौ साल हो गए, किंतु मुझे विश्वास है उसके पास अश्वरथ भी न रहा होगा। आकाश में चलने की तो बात ही क्या। तो शंबर यदि इतना साधारण शत्रु था तो उसके जीतने से हमारे इंद्र की इतनी महिमा क्यों हुई? क्योंकि शंबर बहुत वीर था। उसके स्वर्ण खचित लौह कवच को मैंने सौवीरपुर में देखा है। वो बहुत ही दृढ़ और विशाल है। असुर आमतौर से कद में छोटे होते हैं, किंतु शंबर बहुत बड़ा था, बहुत लंबा चौड़ा और शायद कुछ अधिक मोटा, और हमारा मघवा इंद्र उससे पतला छरहर जवान। सिंधु के तट पर अब भी असुरों के पुरदुर्ग देखने को मिलते हैं। इनके भीतर रहकर कुछ सौ धनुर्धर हज़ारों शत्रु भटों को पास आने से रोक सकते हैं। वस्तुतः ये असुरों की पुरियाँ अयोध्या यानी अपराजेय थीं, और ऐसी अयोध्या पुरियों को तोड़ने वाला हमारा मघवा इंद्र नहीं, आर्य सेना महापराक्रमी थी। दक्षिण में क्या अब भी असुरों का बल मौजूद है वरुण? कहा नहीं, सागर तीर का उनका अंतिम दुर्ग अभी हाल में टूटा है। इस युद्ध में मैं भी शामिल हुआ था। कहते हुए वरुण के अरुण मुख पर और अधिक लाली छिटक गई और उसने अपने दीर्घ चमकीले पीले केशों को पीछे की ओर सहलाते हुए कहा, असुरों के अंतिम पुरदुर्ग का पतन हो गया। तुम्हारा इंद्र कौन था? इंद्र का पद हमने तोड़ दिया है। तोड़ दिया है? हाँ, क्योंकि इससे हम दक्षिणी आर्यों को डर लगने लगा। डर क्यों? इंद्र का अर्थ हम सेना नायक समझते हैं ना? हाँ, और सेना नायक को आर्य अपना सब कुछ नहीं मानते। युद्ध के समय उनकी आज्ञा को भले ही शिरोधार्य माने, किंतु आर्य अपनी जन परिषद को सर्वोपरि मानते हैं, जिसमें हर आर्य को अपने विचार खुलकर रखने का अधिकार होता है। हाँ, ये है, किंतु इसके विरुद्ध असुरों का इंद्र या राजा सब कुछ अपने ही है। वो किसी जन परिषद को अपने ऊपर नहीं मानता। असुर राजा के मुँह से जो निकल गया वही हर एक असुर को करना होगा, नहीं तो उसके लिए मृत्यु है। ऐसे इंद्र को हम लोग कभी पसंद नहीं कर सकते। किंतु असुर ऐसे ही इंद्र को पसंद करते आते थे। अपने राजा को वो मनुष्य नहीं, देवता मानते थे, और उसकी ज़िंदा पूजा के लिए वो जो जो करते रहे हैं, उसको सुनकर मित्र तू विश्वास नहीं करेगा। हाँ, मैंने भी देखा है, असुर पुरोहित अपने लोगों को गधा बनाकर रखते हैं।
हाँ, गधे से भी बढ़कर। सुना है ना वो शिष्ण यानी लिंग और उपस्थ को पूछते हैं? मैं मानता हूँ स्त्री पुरुष के आनंद के ये दो साधन हैं, इनके द्वारा हमारी संतान आगे चलती है। किंतु इनको साक्षात या मिट्टी पत्थर का बनाकर पूजना कितनी भारी मूर्खता है। इसमें क्या शक? और असुर राजा शिष्णदेव के भारी भक्त थे। किंतु इसमें तो मुझे निरी चालाकी मालूम होती है। आखिर असुर राजा और उनके पुरोहित मूर्ख नहीं होते। वो हम आर्यों से ज़्यादा चतुर होते हैं। उनके नगरों जैसा नगर बनाने के लिए हमें उनसे बहुत सीखना पड़ेगा। उनकी पण्य बीथी यानी बाज़ार, उनके कमल शोभित सरोवर, उनकी उच्च अट्टालिकाएँ, उनके राजपथ ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें शुद्ध आर्य भूमियों में नहीं पाया जा सकता। मैंने उत्तर सौवीर के असुर परित्यक्त नगरों को देखा है और इस नवपराजित नगर को भी। हम आर्य उनके पुराने नगरों को प्रति संस्कार यानी मरम्मत करके भी उस रूप में कायम नहीं रख सके। और ये नया नगर जिसे कहते हैं शंबर ने स्वयं बसाया था तो देवपुर जैसा है। देवपुर? देवपुर? और पृथ्वी पर उसकी किसी से उपमा नहीं दी जा सकती मित्र। एक परिवार के रहने लायक घर को ही ले लीजिए। इसमें सजे हुए एक या दो बैठक खाने, धूमनेत्रक यानी चिमनी के साथ अलग रसोई घर, आँगन में ईंट का कुआँ, स्नानागार, शयनागार, कोष्ठागार। साधारण बनियों के घरों को मैंने दो दो तीन तीन तल के देखा है। क्या बखान करूँ? असुरपुर की उपमा मैं सिर्फ़ देवपुर से ही दे सकता हूँ। पूरब में भी असुरों के नगर हैं, किंतु हम मद्रों की सियालकोट वाली भूमि से वो बहुत आगे हैं। मैंने देखा है मित्र, और ऐसे नगरों के बसाने बनाने वाले हमसे अधिक चतुर थे। इसे हमें मानना पड़ेगा। सागर के बारे में तो नहीं सुना होगा। नाम सुना है। सिर्फ़ नाम सुनने या वर्णन करने से अंदाज़ा नहीं लग सकता। सागर के तट पर खड़े होकर देखने से ही कुछ कुछ पता लगता है। सामने ऊपर नील जल नीले आकाश से मिला हुआ है। आकाश से मिला हुआ वरुण? हाँ, जितना ही आगे देखें, जल ताड़ों ऊपर उठता चला गया है और अंत में जाकर आकाश से मिल जाता है। दोनों का रंग भी एक सा होता है। हाँ, सागर जल अधिक नीला होता है और इस अपार सागर में असुर अपनी विशाल नौकाओं को निर्भय होकर चलाते, वर्षों महीनों के रास्ते जाते और सागर से नाना प्रकार के रत्न लाते हैं। असुरों के साहस और चतुराई का ये भी एक नमूना है। यही नहीं, एक बात तो तूने सुनी भी ना होगी मित्र। असुर बिना मुँह से बोले बातचीत कर सकते हैं।
बिना बोले? क्या कहा मित्र? हाँ, बिना बोले। मिट्टी, पत्थर, चमड़े को दे दो। एक असुर उस पर कुछ चिन्ह खींच देगा और दूसरा सारी बात समझ लेगा। जितना हम दो घंटा बात करके नहीं समझा सकते, उतना वो पाँच दस चिन्हों को खींचकर बतला सकते हैं। ये बात आर्यों को कभी नहीं मालूम थी। अब हमारे आर्य उन चिन्हों को सीख रहे हैं, किंतु वर्षों लगाने पर भी उनका सीखना पूरा नहीं होता। तब ज़रूर असुर हमसे अधिक चतुर थे। और उनके लोहारों, दस्तकारों, कुंभकारों, रथकारों, वंशकारों, कर्मकारों, तंतुकारों के हाथ की कारीगरी को तो हम सब देखते ही रहते हैं। फिर असुरों के अधिक चतुर होने में संदेह क्या हो सकता है? और तूने कहा कि असुर वीर भी होते हैं? हाँ, किंतु उनकी संख्या बहुत कम है। आर्यों की तरह उनका हर एक बच्चा दूध छोड़ते ही तलवार से नहीं खेलता। उनके यहाँ योद्धाओं की अलग श्रेणी है, शिल्पियों, व्यापारियों की अलग और दासों की अलग। योद्धा श्रेणी को छोड़कर दूसरे युद्ध विद्या नहीं सीखते। उन्हें योद्धा बहुत नीची निगाह से देखते हैं और दास दासियों की अवस्था तो पशु से भी बदतर है। उन्हें खरीदते बेचते ही नहीं है, बल्कि वो उनके शरीर प्राण से मनमाना कर सकते हैं। उनमें योद्धा कितने होंगे? सौ में एक से भी कम और दास दासी सौ में चालीस, अर्धदास सौ में चालीस, शिल्पी और किसान अर्धदास हैं और सौ में दस व्यापारी बाकी दूसरे। तभी तो असुर आर्यों से हार गए। हाँ, उनकी हार में ये एक प्रधान कारण था और एक बड़ा कारण था उनका राजा को सारे जन के ऊपर देवता मान लेना। इसे तो हम आर्य कभी नहीं मान सकते, इसीलिए हमें इंद्र का पद तोड़ना पड़ा। मघवा के बाद के किसी इंद्र की बात है, उसने चाहा असुर राजा जैसा बनना। असुर राजा जैसा? आर्य जन के साथ मनमानी करना? हाँ, और वही एक नहीं, उसके बाद दूसरे ने। फिर इस बात में कुछ आर्य भी उनकी सहायता करते पकड़े गए। सहायता करते? कुल परिवार के ख्याल से। इसीलिए सौवीर जन ने तय किया कि अब कोई इंद्र नहीं बनाया जाएगा। इंद्र अशनि यानी बिजली हस्त देवता का नाम भी है, जिससे लोगों में भय फैलने का डर है। अच्छा किया सौवीर जन ने मित्र। लेकिन कितने ही आर्यों के नाम लजाने वाले पैदा हो गए हैं, जो असुरों की हर बात की प्रशंसा करते नहीं थकते। उनकी कितनी ही प्रशंसनीय बातें हैं जिनकी मैं प्रशंसा करता हूँ, उन्हें हमें लेना चाहिए। उनके हथियारों को हमने अपनाया, उनके वृषभ रथों की देखा देखी हमारे मघवा इंद्र ने अश्वरथ बनाए। धनुर्धर के लिए घोड़े पर से अधिक सुभीता रथ में होता है, वहाँ वो जितना चाहे उतने तरकश रख सकता है। शत्रु के तीरों से बचने के लिए आवरण भी रख सकता है।
उनके कवच, शक्ति, गदा आदि से हमने बहुत सा सीखा है। उनके नगरों से भी हम बहुत सी बातें ले रहे हैं। उनकी सागर यात्रा को भी हमें सीखना चाहिए, क्योंकि लौह यानी तांबा, दूसरे धातु, रत्न और बहुत सी चीज़ें सागर पार से आती हैं। अभी भी ये सारा व्यापार असुर व्यापारियों के हाथ में है। यदि हम उनसे स्वतंत्र होना चाहते हैं तो सागर नौचालन सीखना होगा। किंतु असुरों की बहुत सी बातें हैं जिनको हमें घातक समझना चाहिए, जैसे शिश्न पूजा। लेकिन शिश्न पूजा को कौन आर्य पसंद करेगा? मत कह मित्र, कितने ही आर्य कह रहे हैं कि असुरों की भांति हमें भी अपने पुरोहित बनाने चाहिए। हमारे यहाँ योद्धा, पुरोहित, व्यापारी, कृषक, शिल्पी का भेद नहीं। सब सभी काम इच्छानुसार कर सकते हैं। किंतु असुरों ने अलग अलग श्रेणियाँ बना रखी हैं। आज आर्यों में पुरोहित बन जाने दो और देखेंगे कुछ ही वर्षों में शिश्न यानी लिंग पूजा भी शुरू हो जाएगी। असुर पुरोहित बहुत मक्कार होते हैं। लाभ लोभ के लिए आर्य पुरोहित भी वही करने लगेंगे। ये तो बुरा होगा वरुण। पिछले दो सौ वर्षों के असुर संसर्ग से आर्यों में उनकी कितनी ही बुराइयाँ आने लगी हैं। उनको देखकर बूढ़े बूढ़े आर्य निराश हो रहे हैं। मैं निराश नहीं हूँ। मैं समझता हूँ यदि आर्य जन को अपनी पुरानी बातें ठीक से समझाई जाएँ तो वो पथभ्रष्ट नहीं हो सकता। गंधार नगर यानी तक्षशिला में अंगिरा नाम के सुना है, एक आर्य ऋषि यानी ज्ञानी है। वो आर्यों की पुरानी विद्या के भारी ज्ञाता है। वो आर्यों को आर्य मार्ग पर आरूढ़ करने के लिए शिक्षा देते हैं। मैंने आर्यों के विजय के लिए तलवार चलाई है। अब चाहता हूँ आर्यत्व की रक्षा के लिए भी कुछ करूँ। कैसा संयोग है, मैं भी ऋषि अंगिरा के पास ही जा रहा हूँ, उनसे युद्ध विद्या सीखने। किंतु पाल, तूने पूरब के आर्यजनों की बात नहीं बतलाई? पूरब में आर्यजन वन की आग की तरह बढ़ रहे हैं। इस गंधार से आगे की भूमि को हम मद्रों ने लिया है। उससे आगे मल्लों ने अपना जनपद यानी जन की भूमि बनाया है। इसी तरह कुरु, पंचाल आदि जनों ने भी बड़े बड़े प्रदेश अपने हाथों में किए हैं। तो वहाँ बहुत भारी संख्या में आर्य जा रहे होंगे। बहुत भारी संख्या में नहीं, जितना ही आगे बढ़ते जाएँ, उतनी ही असुरों और दूसरों की संख्या अधिक मिलती है। दूसरे कौन मित्र? असुर मंगुर के चमड़े या तांबे जैसे वर्ण के होते हैं। पूरब में एक और तरह के लोग रहते हैं, जिन्हें कोल कहते हैं। वो बिल्कुल कोयले जैसे काले होते हैं। ये कोल गाँव में भी रहते हैं और जंगलों में मृगों की तरह भी। जंगली कोलों के कितने ही हथियार पत्थर के होते हैं। तो आर्यजनों को अनार्यों के साथ बहुत लड़ना पड़ता होगा।
डटकर लड़ाई अब बहुत कम करनी होती है। आर्यों के घोड़ों को देखते ही अनार्य भाग खड़े होते हैं, किंतु वो रात को हमारी बस्तियों पर छापा मारते हैं, जिसके लिए हमें अक्सर उनके साथ बहुत क्रूर बनना पड़ता है। इससे असुरों यानी शंबर कोलों के गाँव के गाँव खाली हो गए हैं। वो पूरब की ओर भागते जा रहे हैं। तो तेरे यहाँ पाल असुरों के चाल व्यवहार के पकड़ने का डर नहीं है? मद्र के जन्म में नहीं, और शायद यही बात मल्लों की भी है। आगे की नहीं कहता। हमारे यहाँ वस्तुतः अनार्य सिर्फ़ जंगलों में रह गए हैं। दोनों मित्रों का वार्तालाप अंधेरा होने तक चलता रहा, और यदि आवसथ रक्षिका ने आकर खान पान के बारे में ना पूछा होता तो शायद अभी वो खत्म भी ना होता। आवसथ ग्राम की ओर से बनाया गया था, जिसमें सभी यात्रियों, इसे कहने की आवश्यकता नहीं कि पीत केशों के ठहरने का प्रबंध था, और जिनके पास खाना नहीं होता, उन्हें आवसथ की ओर से सत्तू गोमांस सूप मिलता। सामान या बदले की चीज़ दे देने पर आवसथ रक्षिका भोजन बना देती। सोम और सुरा के लिए ये आवसथ बहुत प्रसिद्ध था। वरुण और पाल ने आग में भुने गोमांस और सुरा से अपनी मित्रता को मज़बूत किया। ऋषि अंगिरा सिंधु के पूर्व वाले गंधार जन के ऊँचे से ऊँचे पद जनपति तक रह चुके थे। यद्यपि पुष्कलावती चार सद्द से प्रथम पुश्त के बाद असुर लोग हटने लगे थे और जब दूसरी पीढ़ी में कुनार तट से आकर गंधार जन की एक शाखा ने पश्चिमी गंधार को पराजित कर लिया तो मरने से बचे हुए असुर बड़ी तेज़ी से पश्चिमी गंधार को खाली करने लगे। उससे तीस साल बाद ही सिंधु के पूरब की भूमि पर गंधार और मद्रजनों का हमला हुआ और वितस्ता यानी झेलम और सिंधु के बीच की भूमि को गंधारों तथा वितस्ता और इरावती यानी रावी के बीच वाली को मद्रों ने आपस में बांट लिया, जो पीछे क्रमशः पूर्व गंधार और मद्र जनपद के नाम से प्रसिद्ध हुए। इस आरंभिक देव यानी आर्य असुर संग्राम में दोनों जातियों ने अमानुषिक क्रूरता दिखलाने में होड़ लगा रखी थी, जिसका परिणाम हुआ कि गंधार में बिल्कुल ही नहीं और मद्र में बहुत कम असुर बच रहे। लेकिन समय बीतने के साथ आगे असुरों का विरोध कम पड़ने लगा और पीतकेशों ने भी अपनी युद्ध क्रूरता कम की। यही नहीं, बल्कि जैसा कि वरुण सौवीर ने कहा था, पीतकेशों पर असुरों की बहुत सी बातों का प्रभाव पड़ने लगा। ऋषि अंगिरा वक्षु तट से चली आती आर्य परंपरा के बड़े पंडित ही नहीं थे, बल्कि वो चाहते थे कि आर्य अपने रक्त तथा दूसरे आचार व्यवहारों की शुद्धता को न छोड़ें। इसीलिए पूर्वी गंधार में अश्वमांस भक्षण, जो एक प्रकार छूट गया था, को उन्होंने अश्वपालन को उत्साहित कर फिर से स्थापित किया।
उनके इस आर्यत्व प्रेम, उनकी विद्या और युद्ध विद्या चातरी की ख्याति इतनी बढ़ चुकी थी कि दूरतम आर्य जनपदों से भी आर्य कुमार उनके पास शिक्षा ग्रहण करने के लिए आने लगे। किंतु उस वक्त किसी को क्या पता था कि आगे चलकर गंधारपुर में अंगिरा का रोपा ये विद्या अंकुर तक्षशिला के रूप में एक विराट वृक्ष बन जाएगा, जिसकी छाया और मधुर फल से लाभ उठाने के लिए सैकड़ों योजन दूर से चलकर आर्य विद्या प्रेमी आएँगे। ऋषि अंगिरा की आयु पैंसठ साल की थी। उनके श्वेत केश, नाभि तक लटकती श्वेत चमकती दाढ़ी उनके प्रशांत गंभीर चेहरे पर बहुत आकर्षक मालूम होते थे। अभी लेखनी, स्याही और भुर्ज पत्र इस्तेमाल करने में कई सदियों की ज़रूरत थी। उनका सारा अध्यापन मौखिक हुआ करता था, जिसमें पुराने गीतों और कविताओं को विद्यार्थी दोहरा दोहरा कर कंठस्थ करते थे। दूर के विद्यार्थी अपने साथ खाद्य सामग्री नहीं ला सकते थे, इसलिए ऋषि अंगिरा को विद्यार्थियों के भोजन वस्त्र का प्रबंध करना पड़ता था। अंगिरा ने अपने पैतृक खेतों के अतिरिक्त विद्यार्थियों की सहायता से जंगल काटकर नए खेत आबाद किए थे, जिनसे साल भर के खाने के लिए गेहूँ पैदा हो जाता था। अभी बाग बगीचों का रवाज न था, किंतु जंगल में जब फल पकने का समय आता तो अपनी शिष्य मंडली के साथ वो वहाँ फल जमा करने के लिए चले जाते। खेत जोतने, बोने, काटने, फूल फल काष्ट जमा करने के समय ऋषि और उनके विद्यार्थी वक्षु और सुवास्तु के तटों पर बने गीतों को बड़े राग से गाया करते। सारे गंधार में सबसे बड़ा अश्वत्थ यानी अश्व पालने का स्थान ऋषि अंगिरा का था। दूर दूर तक अपनी शिष्यों और परिचितों से ढूंढवाकर उन्होंने उच्च जाति के घोड़े घोड़ियों को जमाकर उनके वंश की वृद्धि की थी। सैंधव यानी सिंधु तटवर्ती घोड़ों का जो पीछे सर्वत्र भारी नाम हुआ, उसका प्रारंभ ऋषि अंगिरा के अश्वत्थ से ही हुआ था। इनके अतिरिक्त ऋषि अंगिरा के पास हज़ारों गायें और भेड़ें थीं। उनके शिष्यों को विद्याध्ययन के साथ साथ बराबर काम करना पड़ता था, जिसमें ऋषि भी समय समय पर हाथ बंटाते थे। ये ज़रूरी भी था, क्योंकि इस प्रकार शिष्यों को खाने पहनने की कोई तकलीफ़ नहीं होने पाती थी। तक्षशिला के पूर्व के सारे पहाड़ सुजल सुफल हरे भरे थे। ऋषि अंगिरा के साथ उस वक्त वरुण और पाल की टोली गोष्ठ की देखभाल कर रही थी। तंबुओं के बाहर कुछ दूर पर लाल उजले बछड़े फुदक रहे थे और ऋषि अपने शिष्यों के साथ बाहर हरी घास पर बैठे हुए थे। ऋषि के बाएँ हाथ में बारीक ऊन की पूनी थी और दाहिना हाथ काठ की बड़ी तकुली को चला रहा था। शिष्यों में भी कोई तकुली चला रहा था, कोई ऊन निकिया रहा था, कोई हाथों लंबी पूनी तैयार कर रहा था। आज ऋषि प्राचीन और नवीन, आर्य और अनार्य रीति रिवाजों, शिल्प व्यवसायों में कौन ग्राह्य है, कौन त्याज्य है, इस बात को समझा रहे थे।
वत्सो, सभी नवीन त्याज्य है, सभी प्राचीन ग्राह्य है। ये कहना बिल्कुल गलत है और करना तो और भी असंभव है। वक्षु तट के आर्यों में जब पहले पहल पत्थर के हथियारों की जगह तांबे का हथियार प्रचारित होने लगा तो कितनों ने इस नवीन चीज़ का विरोध किया था। ऋषि के प्रिय शिष्य वरुण ने पूछा, पत्थर के हथियारों से कैसे काम चलता होगा? आज वत्स तांबे के हथियारों से काम चल रहा है, कल इससे भी तीक्ष्ण कोई हथियार निकल आएगा। फिर लोग सवाल करेंगे, तांबे के हथियार से कैसे काम चलता होगा? जो हथियार जिस वक्त प्राप्य होता है, आदमी उसी से काम चला लेता है। जब पाषाण के कुल्हाड़े से लड़ाइयाँ लड़ी जाती थी तो दोनों पक्ष के भटों के पास पाषाण के ही कुल्हाड़े होते थे। जैसे ही एक पक्ष के पास तांबे का कुल्हाड़ा आया, वैसे ही दूसरे पक्ष को भी पाषाण छोड़ तांबे का कुल्हाड़ा हाथ में लेना पड़ा। यदि वो ऐसा न करता तो संसार में जीने के लिए उसे स्थान न मिलता। इसीलिए मैंने कहा, सभी नवीन बातों को त्याज्य कहना गलत है। यदि मैं नवीन का विरोधी होता तो इतने सुंदर घोड़े, इतनी सुंदर गायें न पैदा करा सकता। मैंने देखा, अच्छे घोड़े घोड़ियों के अच्छे बछेड़े होते हैं। मैंने कुछ अच्छे अच्छे घोड़े घोड़ियों को चुना और आज पैंतीस वर्ष बाद इस वक्त तुम अंगिरा के घोड़ों की इस नस्ल को देखते हो। असुर खेतों की खाद का अच्छा प्रबंध करते थे। वो पहाड़ी नदियों से नहरें निकालकर सिंचाई करते थे। हमने गंधार में इन बातों को स्वीकृत किया। उनके शहर बसाने के तरीके, चिकित्सा के कितने ही ढंग बहुत अच्छे थे। हमने उन्हें ले लिया है। आहार, परिधान, जीवन रक्षा के लिए उपयोगी जितनी भी चीज़ें मिलें, उन्हें स्वीकार करना चाहिए। इसका ख्याल किए बिना कि वो पुरानी है या नई, आर्यों से आई हैं या अनार्यों से। सुवास्तु में और उससे पहले आर्य कपास के वस्त्र का नाम भी नहीं जानते थे, किंतु यहाँ हम लोग उसे पहनते हैं। गर्मियों में वो सुखद होता है। लेकिन कितनी ही चीज़ें हैं जिनको हमें विश्व त्याज्य समझना चाहिए। असुरों का शिष्ण यानी लिंग पूजा धर्म हमारे लिए निंदनीय है। उनका जाति विभाग हमारे लिए त्याज्य है, क्योंकि उसके कारण सभी आदमी अपनी जन की रक्षा के लिए हथियार नहीं उठा सकते। आपस में ऊंच नीच का भाव बढ़ता है। असुरों के साथ रक्त मिश्रण नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये असुर बनने के लिए दरवाज़ा खोल देगा। और फिर आर्यों में भी नाना शिल्पों, नाना व्यवसायों की छोटी बड़ी जातियाँ बन जाएँगी। पाल, रक्त सम्मिश्रण को तो सभी आर्य बहुत बुरा समझते हैं। ऋषि, हाँ, किंतु इसके लिए उतना ध्यान देने को तैयार नहीं है। क्या असुर अथवा कोल स्त्रियों के साथ आर्य समागम नहीं करते?
वरुण, सीमांत पर करते हैं और असुरपुरों की वैश्याओं के पास तो हमारे भट्ट आमतौर से जाते हैं। और ऋषि, इसका परिणाम क्या होगा? वर्ण संकरता बढ़ेगी। असुरों में भी पीतकेश बालक बालिकाएँ पैदा होंगी, जिन्हें भ्रम या धोखे में पड़कर आर्य अपने भीतर ले लेंगे। फिर रक्त की शुद्धता कहाँ से रहेगी? इसलिए रक्त शुद्धता के वास्ते हमें स्त्री पुरुष दोनों ओर से पूरा ध्यान रखना होगा। यही नहीं, हमें आर्य जनपद में दास प्रथा नहीं स्वीकार करनी होगी, क्योंकि रक्त की शुद्धता को नष्ट करने के लिए इससे खतरनाक कोई काम नहीं। बल्कि मैं तो कहूँगा, ऐसी कोशिश करनी चाहिए कि आर्य जनपद में अनार्यों का वास न होने पाए। सबसे बड़ा खतरा और सारी बुराइयों की जड़ है असुरों की राजप्रथा, जिसका ही एक अंग है उनकी पुरोहित प्रथा। असुर जन को कोई अधिकार नहीं। असुर राजा जो कहे उसी पर चलना हर एक असुर अपना धर्म समझता है। असुर पुरोहित सिखलाता है कि जनता की सभी बातों का जिम्मा ऊपर देवता और नीचे राजा ने ले रखा है। जन को कुछ कहने का अधिकार नहीं। राजा स्वयं धरती पर देवता है। मुझे बड़ी प्रसन्नता हुई जब सुना कि शिवी सौवीरों ने इंद्र के पद को हटा दिया। यद्यपि इंद्र को आर्यों में वो स्थान कभी नहीं मिला जो कि असुर राजा को प्राप्त था। इंद्र जन द्वारा चुना एक बड़ा योद्धा मात्र था। वो जन पर शासन करने का कोई अधिकार नहीं रखता था। तो भी इस पद से खतरा था और कुछ लोगों ने उसकी आड़ में आर्यों में राजप्रथा कायम करने का प्रयत्न किया भी। आर्य यदि अपने आर्यत्व को कायम रखना चाहते हैं तो उन्हें किसी आदमी को राजा जैसा अधिकार नहीं देना चाहिए। आर्यों में असुरों के धर्म के प्रति भारी घृणा है, इसमें शक नहीं। किंतु जिस दिन आर्यों में राजा बनेगा, उसी दिन असुरों जैसा पुरोहित भी आ जाएगा और फिर आर्यत्व को डूबा ही समझो। जन के परिश्रम पर राजा मौज करेगा और देवताओं की सहायता दिलाने के लिए वो पुरोहित को रिश्वत देकर अपनी ओर मिला लेगा। इस प्रकार राजा और पुरोहित मिल जन को अपना दास बना छोड़ेंगे। हमें आर्यों की पुरानी प्रथाओं को बड़ी दृढ़ता के साथ पकड़े रहना होगा और जहाँ भी कोई आर्य जन उससे डिगे, उसे आर्यों की जमात से खारिज कर देना होगा। सौवीर के दक्षिणी भाग कराची के आसपास से इधर कितनी ही चिंताजनक खबरें वरुण को मिल रही थीं, जिनसे मालूम होता था कि अंतिम असुर दुर्ग के पराजय के साथ आर्यों के भीतर भारी कलह उठ खड़ी होना चाहती है। वरुण ने अपने गुरु के साथ सौवीर की समस्या पर कई बार हर पहलू से विचार किया था। ऋषि अंगिरा का कहना था कि चाहे ये कलह पहले सौवीर में पैदा हुई हो, किंतु इसके भीतर से सारे आर्य जनों को गुजरना पड़ेगा। आर्य सदा से व्यक्ति के ऊपर जन के शासन को मानते आए हैं। उधर असुरों की निरंकुश राजसत्ता को देखकर कितने ही आर्य नेताओं को अधिकार और भोग का प्रलोभन हो सकता है।
इन दोनों मनोवृत्तियों का संघर्ष ज़रूर होकर रहेगा और जिस जनपद में असुरों की संख्या जितनी ही अधिक होगी, वहाँ इस संघर्ष की और ज़्यादा संभावना है, क्योंकि वहाँ पराजित असुर आर्यों की भीतरी फूट से फ़ायदा उठाना चाहेंगे। आठ वर्ष रहने के बाद सौवीरपुर यानी रोरुक और रोड़ी की खबरों को और चिंताजनक सुन वरुण को गंधारपुर छोड़ना पड़ा। आवसथ के प्रथम साथी पालमाद्र ने उसका साथ दिया। गंधार की सीमा पार कर वो नमक की पहाड़ियों वाले सिंधु जनपद में प्रविष्ट हुए। नमक की खानों में काम करने वाले अब भी असुर, व्यापारी और श्रमिक ज़्यादा थे, जिसका असर पीत केशों यानी आर्यों पर भी बुरा पड़ा था। उनमें ज़्यादा आलस्य था। वो अपने काम को अनार्य कर्मकरों से कराना ज़्यादा पसंद करते थे और समझते थे कि हमारा काम घोड़े पर चढ़ना और तलवार चलाना है। अनार्यों के सामने असुर राजाओं जैसी हेकड़ी दिखलाने वाले आर्य राजसत्ता अंकुरित करने के लिए अच्छे क्षेत्र थे, लेकिन नमक की पहाड़ियों को पार करने पर सौवीरों का प्रथम स्थान, मूल स्थान मुल्तान जब आया तो अवस्था कुछ अच्छी पाई। यहाँ के निवासी सारे ही आर्य थे और उनके लिए ये तारीफ़ की बात थी कि यहाँ की भीषण गर्मी, वरुण और पाल गर्मी की ऋतु ही में यात्रा कर रहे थे। यद्यपि सिंधु में नाव से चलने के कारण मार्ग का कष्ट कम था, को बर्दाश्त कर भी इस जनपद को आर्य बनाए हुए थे। सौवीरपुर यानी रोरुक और रोढ़ी में गर्मी का क्या पूछना था, खासकर गंधारपुर और उसकी पहाड़ियों से होकर आने के कारण उन्हें वो गर्मी ज़्यादा परेशान कर रही थी। आर्यों में अभी लिखने का संकेत यानी लिपि नहीं प्रचलित हुआ था। इसीलिए जब तक सौवीर के सार्थों द्वारा वरुण ने अपने मित्रों को जो संदेश भेजा था, वो पूरा नहीं पहुँच सकता था। इस वक्त कितनी ही बार उसे असरों की लिपि का ख्याल आया था। सौवीरपुर में पहुँचने पर उसे मालूम हो गया कि मामला बहुत दूर तक बढ़ चुका है। स्वयं सौवीरपुर में सुमित्र के समर्थक बहुत कम थे, किंतु दक्षिण सौवीर में अंतिम असुर दुर्ग ध्वंसक सुमित्र का पक्ष लेने वाले आर्य ज़्यादा थे। इस अंतिम दुर्ग के पतन के समय सेनापति सुमित्र ने असुर नागरिकों पर आवश्यकता से अधिक दया दिखलाई थी। उस वक्त वरुण इसके लिए सुमित्र का भारी प्रशंसक बन गया था। किंतु अब उसे मालूम हो रहा था कि ये सब सुमित्र की चाल थी। वो समझता था, इस पराजय के बाद असुर फिर आर्यों के विरुद्ध खड़े नहीं हो सकेंगे और इस दया प्रदर्शन से सागर पार के सार्थवाह असुरों की संपत्ति और शक्ति का उपयोग हम अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए कर सकेंगे। सुमित्र भी सेना को लिए हुए सागर तीर के असुरपुर में बैठा था और बनावटी युद्धों के बहाने वहाँ से लौटने का नाम नहीं लेता था।
वरुण पहले जन के साधारण नायकों से मिला। उनको सुमित्र की बात स्पष्ट नहीं मालूम थी। वो समझते थे व्यक्तिगत द्वेष के कारण कुछ जननायक सुमित्र का विरोध कर रहे हैं। फिर जब वो उन प्रधान नायकों से मिला जिन पर जन के शासन का भार था तो उन्होंने सारी बात बतलाई। किंतु साथ ही ये भी कहा कि सुमित्र की बुरी नीयत हमारे लिए बिल्कुल साफ होने पर भी जन के साधारण लोगों के लिए साफ नहीं है, क्योंकि इसे वो दूसरे ही अर्थ में लेते हैं। असुरपुर के विजय में वरुण सुमित्र का उपनायक था, इसलिए यद्यपि उस बात को बीते अब नौ साल हो गए थे तो भी लोगों में उसके खड्ग की प्रशंसा बंद नहीं हुई थी। वरुण ने जन को समझाने से पहले चाहा कि सुमित्र के बारे में खुद जाकर पता लगाए। इसी अभिप्राय से एक दिन दोनों मित्र दक्षिण सौवीर के लिए नौका पर सवार हुए। उन्होंने गांधार व्यापारियों जैसा बाना बनाया। असुरपुर के देखने से मालूम होता था, वो सचमुच ही आर्यों का नहीं, असुरों का पुर है। उसकी पन्ने वीथियों में बड़े बड़े असुर सागर वणिकों के महल और देश विदेश की पन्ने वस्तुएँ थीं। कितने ही असुर सामंत परिवार भी अपने मोहल्लों में बसे हुए थे और उनके आसपास दास दासी भी पहले ही की तरह हाथ बांधे खड़े रहते थे। उनके मन में जिज्ञासा होने लगी कि आखिर विजयी आर्य यहाँ पर कहाँ रहते हैं। सुमित्र असुरराज के महल में रहता था। एक दिन उसने गंधार वणिक की ओर से भेंट लेकर पाल माद्र को उसके पास भेजा। पाल ने लौटकर बतलाया कि पीले केशों और गौर मुख को छोड़ देने पर सुमित्र बिल्कुल असुर राजा बन गया है। उसका निवास किसी आर्य सेनापति का सीधा सादा घर नहीं है, बल्कि सोने चांदी से चमचमाता असुर दरबार है। उसके पार्श्व सैनिकों में भी वो सादगी नहीं है। सप्ताह बीतते बीतते मालूम हो गया कि वहाँ आर्यों का पता लगता है। असुर कन्याओं के नृत्यों तथा सुरागोष्ठियों में कितनी ही आर्य स्त्रियाँ अपने पतियों के पास जाना चाहती हैं, किंतु बहाना करके उन्हें आने से मना कर दिया जाता है। सुमित्र ने बहुत बार संदेश भेजने पर भी अपनी स्त्री को आने से रोक दिया। वो स्वयं असुर पुरोहित की कन्या के प्रेम में फंसा हुआ था, और वही नहीं, नगर की कितनी ही असुर सुंदरियाँ उसकी अंतःपुरचारणी थीं। अपने आर्य सैनिकों के लिए भी उसने वैसी ही छूट दे रखी थी। दूसरे आर्य जब आने लगते तो दासों से दंगा करवा देता, जिससे कुछ खून खराबी होती और आर्य आने से रुक जाते। वरुण ने सारी बातों का पूरा पता लगा, अपने मित्र के साथ चुपचाप एक दिन सौवीरपुर के लिए प्रस्थान किया।
सौवीरपुर में उसने जननायकों को बतलाया, सुमित्र अपनी शक्ति को इतना दृढ़ कर चुका है कि अब हमें असुरपुर के आर्य भटों ही नहीं, असुरों की शक्ति से भी मुकाबला करना पड़ेगा। इसके लिए तैयारी करके हमें असली बात लोगों को बतलानी होगी। वरुण नृत्य अखाड़े का दुलारा था और वर्षों से पतियों का मुख न देख पाने वाली आर्य स्त्रियाँ जब इस सुंदर नर्तक के मुँह से एकांत में अपने पतियों की करतूतों को सुनती तो उन्हें पूरा विश्वास हो जाता। फिर एक कान से दूसरे कान में चलकर बात बड़े वेग से फैलने लगती। वरुण कवि भी था। उसने पति वियोगनी आर्य महिलाओं की ओर से असुर कन्याओं को अभिशाप तथा सुमित्र के विलासपूर्ण स्वार्थमय जीवन की कितने ही सुंदर गीत बनाए, जो दावानल की भांति सारे सौवीर के आर्य ग्रामों में गाए जाने लगे। आखिर में उसने आर्य पत्नियों को थोड़ा थोड़ा करके उनके पतियों के पास भेजा, जिन्हें तिरस्कार कर लौटाने का परिणाम और भी बुरा साबित हुआ। सुमित्र को लौटने के लिए कहने पर भी जब वो आने के लिए नहीं राज़ी हुआ तो उसके स्थान पर वरुण को सेनानायक नियुक्त कर भारी आर्य सेना के साथ असुरपुर के लिए रवाना किया। वरुण को सामने आया समझ सुमित्र के सैनिकों में फूट पड़ गई और कितनों ने अपने अनार्य व्यवहार के लिए सचमुच पश्चाताप किया। बाकी बची हुई सेना की मदद से लड़ने में सुमित्र को सफलता की आशा न थी। इसीलिए अंत में उसने वरुण को नगर समर्पित कर सौवीरपुर लौटने की इच्छा प्रकट की। इस प्रकार आर्यजन पहली भीषण परीक्षा में सफल हुए। वरुण ने असुरों को नहीं छेड़ा, क्योंकि अब वो अस्त्र से नहीं लड़ रहे थे। हाँ, आर्यों को असुरों के प्रभाव से अलग रखने के लिए उसने एक अलग आर्यपुर बसाया और ऋषि अंगिरा की बतलाई कितनी ही बातों को काम में लाना शुरू किया। आज से एक सौ बावन पीढ़ी पहले की आर्य कहानी। अभी आप सुन रहे थे राहुल सांकृत्यायन के लिखे कहानी संग्रह, वोल्गा से गंगा की छठवीं कहानी, अंगिरा, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।